हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप कोई court marriage करना चाहते हैं और लड़की अगर बालिग है है 25-30 साल की, ठीक है, तो उस मामले में आपने अगर court marriage कर ली है तो लड़की के बयानों के आधार पर ही मतलब कि तय होता है कि लड़की किसके साथ रहेगी, और बयान ही डिटरमाइन करते हैं कि उस पर आगे कोई कार्रवाई की जाएगी या नहीं की जाएगी। मतलब कि लड़की का बयान अगर पति के सपोर्ट में रहता है तो उस समय कोई दिक्कत नहीं आती है, लेकिन लड़की का बयान अगर पति के विरोध में होता है तो उस मामले में पति को प्रॉब्लम हो सकती है। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए कि आपने कोई शादी की, लेकिन लड़की ने और लड़की के मायके वालों ने ऐसी कोई एफआईआर दर्ज कर दी कि हमारी लड़की का किसी ने अपहरण कर लिया है, और जब लड़की की बरामदगी होती है और पुलिस जब 164 का बयान कराती है लड़के मजिस्ट्रेट के सामने, और वो ये बात कह दे कि हाँ भाई फलाने फलाने लड़के ने मेरे से आ, मेरा बलात्कार किया और मेरे से जबरन शादी की, ठीक है, तो आपके लिए एक बड़ी मुसीबत खड़ी हो सकती है। उसमें उस मामले में आपको पनिशमेंट भी मिल सकती है। वो एक ट्रायल पे चलता है कि उसके बाद ही डिसाइड हो पाता है कि कौन आरोपी है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि लड़की कुछ डॉक्यूमेंट्स में नाबालिग होती है, कुछ डॉक्यूमेंट्स में बालिग होती है, और ऐसी लड़की से अगर आप शादी करना चाहते हैं तो उसके भी तरीके हैं, उससे भी शादी हो जाती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन ऐसी शादी में कुछ अड़चनें आती हैं तो उनका भी सॉल्यूशन होता है, ऐसा नहीं कि सॉल्यूशन नहीं है, उनका भी सॉल्यूशन है। तो जब भी आप कोई court marriage करें तो उसका आप हाई कोर्ट से आप एक प्रोटेक्शन ऑर्डर करा लें, ताकि आपके ख़िलाफ़ अगर कोई आगे कोई कार्रवाई होती है तो उसमें आपको राहत मिल सके। उसके बाद भी अगर आपके ख़िलाफ़ कोई भी एफआईआर दर्ज होती है, कोई ऐसा कोई एफआईआर दर्ज होती है जिसमें ये दिखाया जाता है कि आपने लड़की का अपहरण कर लिया है, ठीक है, और या फिर आपका ऐसा सपोर्टिव हाई कोर्ट का ऑर्डर भी है, तो तब भी देखा जाता है कि 164 का बयान पुलिस लेती है, या फिर हाई कोर्ट का ऑर्डर लेने के बावजूद भी पुलिस शोषण करती है, पैसे मांगती है, एफआईआर लगाने के, केस ख़त्म करने के भी पैसे मांगती है, या फिर वो कहती है कि हम ये केस ठोक देंगे या ये केस ठोक देंगे, या फिर ये कहती है पुलिस कि भाई लड़की नाबालिग है, हमारे पास ऐसा प्रूफ है, या फिर लड़की फ़लाने डॉक्यूमेंट में नाबालिग है, फ़लाने डॉक्यूमेंट में मालिक है, वो मान्य होगा, ये मान्य नहीं होगा और आपको जेल करा देंगे, आप 2 लाख रुपए दीजिए, 5 लाख रुपए दीजिए तो हम मामला यहीं शांत करा देंगे, वरना तो तुम जेल चले जाओगे और तुम जो है तुम हर ज़िंदगी भर तक जेल में सड़ते रहोगे। तो इन चीज़ों से घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप शादी करना चाहते हैं और लड़की की उम्र कुछ डॉक्यूमेंट्स में 18 प्लस है और कुछ डॉक्यूमेंट्स में अंडर 18 है, तब भी आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आपकी शादी हो जाएगी। इसका एक प्रोसेस है, क्योंकि ज़्यादातर मामलों में मैंने देखा है कि अगर आप कोई बिना सोचे समझे court marriage कर लें तो उसके बाद जो प्रॉब्लम शुरू होती है तो आप आपका मतलब कि जी का जंजाल बन जाएगा। आप बाद में बहुत पछताएंगे अगर ऐसी कोई शादी करते हैं। लेकिन करते हैं, सही तरीके से करते हैं, सही राय लेके करते हैं तो आपका बाल भी बाका नहीं होगा और पुलिस भी कुछ नहीं कर पाएगी। लेकिन आप बिना सोचे समझे करते हैं तो आप शादी तो कर लेंगे, लेकिन बाद में क्या होगा, तीन सौ तिरसठ का सेक्शन लगेगा, तीन सौ छियासठ का भी सेक्शन लगेगा, पॉस्को भी लग जाएगा और तीन सौ छिहत्तर भी लग जाएगी। फिर आप भागते हुए फिरेंगे यार, रफू चक्कर हो जाएंगे और फिर आपके घर वालों को परेशान किया जाएगा और आपका हाल बेहाल हो जाएगा। तो इस सारी परेशानियों का सॉल्यूशन है, लेकिन अगर आप सही तरीका अपनाएंगे तभी तो आपको फ़ायदा मिलेगा। सो गाइस, ये था पूरा video. I hope you like this video. अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।